बोल राधे राधे। तो ये देखिए मेरे लड्डू लाडली कन्हैया जी अब थोड़ा उठ के विश्राम करने के बाद आप थोड़ा सा हीटर में बैठे हैं क्योंकि आज बहुत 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 ठंडी है। तो चलिए शुरू करते हैं अपना जो पार्ट टू मैंने आपसे शेयर करने के लिए कहा था। मैंने आपको पार्ट वन में Asht Sakhiyo का अपने जो उनके कार्य क्या हैं उनके, अब आपको बताती हूँ कि Asht Sakhiyo का हमारे ज़िंदगी, हमारे जीवन में कितना महत्व है। हमारे लाडली, हमारे कन्हैया लड्डू भैया के जो जितने भी जितने भी लोगों ने अपने घर में युगल सरकार और बाल गोपाल जी को की सेवा अर्चन पूजन करते हैं, उनके लिए कितना महत्वपूर्ण है मैं वो बताती हूँ। देखिए, सबसे पहले तो अगर मैं आपको अपनी बात बताऊँ कि मैं अपने लड्डू लाडली कन्हैया जी को मैं जहाँ पे भी जाती हूँ मैं वहाँ लेके जाती हूँ। जहाँ मुझे लगता है कि चार घंटे, पाँच घंटे, छः घंटे हो जाएँगे, या मैं दोपहर में जा रही हूँ, हो सकता है मुझे रात हो जाए या हो सकता है मुझे शाम हो जाए, रात हो जाए या शाम हो जाए, ऐसे टाइम पे, ऐसी स्थितियों में मैं अपने लड्डू लाडली कन्हैया जी को अपने साथ ही लेके जाती हूँ। लेकिन कभी ऐसी स्थिति आ जाए, ऐसी स्थिति आ जाए कि हम आ, ऐसी आपातकालीन स्थिति आ जाए जिसमें हमें रात में जाना है या शाम को ऐसी जगह पे जाना है कि जहाँ हम अपने लड्डू भैया, लाडली और कन्हैया जी को लेके नहीं जा सकते हैं, ठीक है। तो ऐसी स्थिति में हम क्या कर सकते हैं? तो देखिए, सबसे पहले हम ऐसी स्थिति में बहुत ज़्यादा परेशान, बहुत दुखी, बहुत विचलित होने लगते हैं कि कैसे हमारे भैया की, हमारे माता रानी की कैसे सेवा होगी। देखिए, ये सब चीज़ें जो मैं आपको बता रही हूँ, मैं आपको अपने भाव बता रही हूँ पहले तो कि मैं कैसे करती हूँ, सब मैं आपको अपने भाव बता रही हूँ। तो देखिए, इसमें आप लोग बिल्कुल भी विचलित ना हो, बिल्कुल भी परेशान ना हो, बिल्कुल भी दुखी ना हो। हमें सबसे पहले ऐसी स्थिति आए जब हमें इन जाना है, कहीं बाहर जाना है जहाँ हम इन्हें लेके नहीं जा सकते हैं, तो सबसे पहले तो देखिए कोशिश ये करिए कि जहाँ आपको एक दिन दो दिन के लिए जाना है तो आप इनको अपने जहाँ आपका परिवार हो या आपका मायका हो या ससुराल हो, आप वहाँ पर इनको सुरक्षित, जहाँ पर इनकी सेवा हो और ये जहाँ पे सुरक्षित रहें वहाँ छोड़ें, इनको वहाँ थोड़े दिनों के लिए भेजें और जहाँ पे इनकी बराबर सेवा होती रहे, पहली चीज़। दूसरी चीज़, अगर आप ऐसा भी नहीं कर सकते हैं तो, लेकिन पूरा घर खाली हो जाए तो ऐसी स्थितियों में आप अपने बाल गोपाल को कभी घर पे मत छोड़िएगा, कभी भी नहीं। लेकिन हाँ, कभी ऐसा आपातकालीन स्थिति आ जाए तो कौन हमारे प्रभु की सेवा करेगा, तो कौन हमारे माता रानी को भोग लगाएगा, तो कौन इनका दूध का सेवन कराएगा। तो सबसे पहले ऐसी स्थिति आने से आपको सबसे पहले स्मरण करना है हमारी अष्ट सखियों का, हमारी ललिता माता का, हमारा विशाखा माता का, हमारी हमारी जितनी भी अष्ट सखियाँ माताएँ हैं उनका आप स्मरण करिए और उनसे प्रार्थना करिए कि माँ इतने घंटे के लिए या इतनी देर के लिए मैं अपने लड्डू लाडली कन्हैया जी के पास से जा रहा हूँ, मैं मानसिक तौर पे उनके साथ ही और आप उनकी सेवा में ही रहूँगा। और आप कभी भी जाइए घर से तो उनके पास में सारा भोग भोग बिस्किट हो गया, नमकीन हो गया, दूध हो गई, और भी जो भी भोग आप लगाते हैं वो वहाँ पे रख के जाइए। और जब आप जाएं माता को यहाँ पे निमंत्रण दे के जाएं कि माँ ललिता माँ, विशाखा माँ, हमारी अष्ट सखियाँ माँ यहाँ पर आके मेरे लड्डू लाडली कन्हैया जी और हमारे युगल सरकार की सेवा में आइए। देखिए, हम उनका चित्र, मैंने पहले भी बताया, हम उनका चित्रपट लगा रहे हैं, नहीं लगा रहे हैं। जहाँ हमारे युगल सरकार है, जहाँ हमारे लड्डू लाडली कन्हैया जी हैं, वहाँ पे उनका वास है ही है, ठीक है। तो हम उनको, उनका स्मरण करके उनको बुला के जाएंगे कि माँ इतनी देर के लिए, इतना समय के लिए मैं हम आ जाएंगे। फिर उसके बाद आप जिस भी काम से हो, आप मार्केट गए हैं मान लीजिए, अगर आपको शॉपिंग पे जाना है, तीन घंटे दो घंटे आपको लग रहे हैं, तो आप वहाँ पे देखिए, मानसिक पूजा जो है वो सबसे ज़रूरी है। अगर हम रेगुलर भी पूजा कर रहे हैं और मानसिक तौर से हम उस भाव से पूजा नहीं कर रहे हैं तो पूजा का कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। तो मानसिक पूजा हमको हर क्षण, जहाँ पे हम शॉपिंग भी कर रहे हैं या कुछ कर रहे हैं, तो हमें मानसिक तौर से पूजा करनी है कि हम प्रभु को भोग लगवा रहे हैं। आप माता का स्मरण करिए, ललिता माँ, विशाखा माँ से, और उनसे प्रार्थना करिए कि माँ इस समय मैं अपने लड्डू लाडली भाई कन्हैया जी को दूध का सेवन करवाती हूँ, मैं इस समय अपने बाल गोपाल को जल का सेवन अब करवा दीजिए, उनको प्यास लग गई होगी, या आप उनका वहाँ पे भोग रखा हुआ है वो भोग उनको खिला दीजिए, मेरे युगल सरकार को जल का सेवन करवा दीजिए, मेरे बिहारी जी को जल का सेवन करवा दीजिए। मानसिक सेवा आपको करते रहना है, ठीक है। मानसिक सेवा आप करिए, मानसिक भाव से आप उनकी पूजन करिए। और मैं आपको बताऊं, ये आप खुद इसको, ये आप खुद अनुभूत, आपके ही, आप ही इसको फील करेंगे जब आप लौट के आएंगे। तो आप मेरा यकीन मानिए, आपने एक सच्चे हृदय से आप अष्ट सखियों को अपने घर पे बुला के, अपने युगल सरकार, अपने लड्डू लाडली कन्हैया जी को उनके, वो उनकी सेवा कर रहे हैं, उनके हवाले करके जाएंगे। आप जब लौट के आएंगे, आप भोग देखेंगे और आप जब प्रभु को और भैया और माता रानी को देखेंगे ना, तो आपको खुद लगेगा कि यहाँ पे युगल सरकार जी और हमारे लड्डू लाडली कन्हैया जी, आपके बाल गोपाल जी अकेले नहीं थे।
ये बहुत बहुत भाव और बहुत महत्वपूर्ण चीज़ मैं आपको बता रही हूँ। आप लोग कभी भी, कभी ऐसी स्थिति आ जाए कि कभी आपको इनको घर पे थोड़े समय के लिए छोड़ना पड़ जाए तो आप हमेशा आप अष्ट सखियों का स्मरण करके उनसे प्रार्थना, उनसे निवेदन करके कि इतने समय के लिए वो हमारे युगल सरकार, हमारे लड्डू लाडली कन्हैया जी की सेवा में, हमारे बाल गोपाल जी की सेवा में उपस्थित हो जाएँ। और आप विश्वास करिएगा, आप उनसे कहेंगे और यहाँ पे वो ऐसी सेवा करते हैं, वो तो हर क्षण उनके साथ रहते हैं। हर क्षण हम लोग उनका श्रृंगार करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन अष्ट सखियाँ तो हर क्षण माता की सेवा में रहती हैं, हमारी राधा रानी, हमारी माता रानी के पास में ही रहती हैं। तो ये कुछ चीज़ मैंने आपको अष्ट सखियों का महत्व बताया। उनका पार्ट वन में मैंने बताया था कि हमारी जो अष्ट सखियाँ, उनका नाम और उनके कार्य क्या हैं बहुत शॉर्ट में। और ये मैं आपको बता रही हूँ कि आपातकालीन स्थिति में या हमें ऐसी स्थिति आ जाए कि हम ऐसी जगह पे जा रहे हैं जहाँ हम अपने भैया को, माता रानी को लेके नहीं जा सकते हैं, तो हम उनको किसके हवाले करके जाएँ। और ये ख़ास तौर से उन लोगों के लिए जो दो लोग हैं परिवार में, जैसे मैं और मेरे हस्बैंड रहते हैं, बाकी फैमिली जो है वो हमारी जो घर है वहाँ पे रहते हैं। तो ये वैसी फैमिलीज़ के लिए मैंने आपको बताया। और आप विश्वास करिएगा, आप खुद आके देखेंगे, आप खुद इस चीज़ को फील करेंगे कि आपके लड्डू भैया लाडली कन्हैया जी की उसी प्रकार से सेवा हुई है जैसे कि आप उनकी सेवा करते हैं। और दूसरी सबसे महत्वपूर्ण चीज़, जब भी आप बाहर जाइए, चाहे एक घंटे के लिए जाइए, चाहे दो घंटे के लिए जाइए, पहले तो आप अष्ट सखियों को बुला के जाइए। दूसरी चीज़, उनके पास में जो भोग है, पहले चीज़ इस पे मैं आपको एक सेपरेट वीडियो दूंगी। देखिए, पहले चीज़ तो आप कभी भी कभी भी आप जहाँ पे भी लड्डू भैया मेरे हैं, लाडली कन्हैया जी हैं, और जहाँ पे भी आपके बाल गोपाल जी को आपने स्थापित किया हुआ है, आप कभी भी वहाँ पे खाली मत रखिए। वहाँ पे आप भोग में उनके लिए नमकीन, बिस्किट्स, अभी तो ठंडकों में बहुत लड्डू आ गए हैं, वो रखिए, पानी अच्छे से रखिए, हर चीज़ आप रखिए अच्छे से, क्योंकि अष्ट सखियाँ हमेशा उनके साथ में रहती हैं। हो सकता है क्षण भर के लिए हम ना समझ जान पाएँ कि हमारे भैया को क्या चाहिए, लेकिन हमारी अष्ट सखियों को पता है कि हमारे भैया को, हमारी माता रानी को क्या चाहिए, कब चाहिए। तो ये मैंने आपके साथ बहुत महत्वपूर्ण चीज़ें शेयर की हैं आज, और मैं यही कामना करूँगी कि आप लोग भी अपने बाल गोपाल की जब भी सेवा करें तो अष्ट सखियों का एक चित्रपट लगाइए जिसमें राधा रानी और कान्हा जी हों, रासलीला करते हुए हों, तब तो अद्भुत है, बहुत अच्छा है। लेकिन आपके पास अगर रासलीला वाली ना हो तो आप जो सिंपल सेट आता है अष्ट सखियों का, वो लेकर के आके लगाइए। लेकिन उनका स्मरण ज़रूर करिए, हर दिन करिए, सुबह, दोपहर, शाम, रात उनका भी स्मरण करिए। तो आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। ये सब मैं आपको अपने भाव बताती हूँ और ये मेरी कामना है, ये मैं कोशिश करती हूँ कि जिस प्रकार से मैं अपने भैया और माता रानी की सेवा में हूँ, उसी प्रकार से आप सब भी इनकी सेवा ऐसे ही करें और अच्छे से करें और भाव से करें और इनकी कृपा आप पर सदैव बरसती रहे। हरी बोल, राधे राधे, हरी हरी बोलो।